हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो सब आप? आशा है कि बहुत बढ़िया होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है मैंने beginners के लिए बनाया है, जो कि घर से केक का काम शुरू करना चाहते हैं। फ्रेंड्स, हो सकता है आज का ये वीडियो कुछ लोगों को काफी लंबा लगे, बट मैंने स्टेप बाय स्टेप कवर किया है ताकि वो जो लोग हैं, जो beginners है, होम बेकर्स हैं, उनको हेल्प हो। सो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं रोस्टेड आलमंड चॉकलेट केक या चॉकलेट रोस्टेड almond केक। सबसे पहले फ्रेंड्स, यहाँ पे जो हमने स्पॉन्ज बनाया है इसका वीडियो ऑलरेडी मैंने अपलोड कर दिया है मेरे पेज पे, आप देख सकते हो। किन किन चीजों की आवश्यकता होगी आज के केक बनाने के लिए, वो सबसे पहले आपके साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पे हमें लगेगा चॉकलेट स्पॉन्ज, जो ऑलरेडी मैंने वीडियो अपलोड कर दिया है। उसके बाद हमें लगेगा चॉकलेट गनाश, जिसका वीडियो भी मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। और साथ में हमें लगेगा रोस्टेड आलमंड। सो तीन चीजों की आवश्यकता होगी फ्रेंड्स। सो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमने स्पॉन्ज को तीन लेयर में कट किया है, इसी तरीके से हमें कट करना है। सो तीन लेयर में मैंने कट कर लिया है, अच्छे से कट करना है। फ्रेंड्स, मेरा जो बॉटम वाला स्पॉन्ज है थोड़ा ज्यादा कट हो गया, बट आप इस तरीके से मत कीजिएगा, आराम से कीजिएगा। यहाँ पे हमें सिंपल वाटर से सोक करना है। बॉटम लेयर सबसे कम सोक करनी है। स्टेप बाय स्टेप जैसे मैं बता रही हूँ, एज इट इज फॉलो करो फ्रेंड्स, आपका आपका भी केक बहुत अच्छा बनेगा। देन हमने एक गनाश की लेयर बनाई है। यहाँ पे टू इज टू वन के प्रोपोर्शन से मैंने गनाश बनाया था और वो मैं अप्लाई कर रही हूँ। इस तरीके से आपको छोटा पैलेट नाइफ यूज कीजिए। अगर आप beginners हो तो स्मॉल पैलेट नाइफ यूज कीजिए, आपको बहुत हेल्प होगी। उसके बाद मैंने चॉकलेट क्रीम की एक लेयर लगा दी। चॉकलेट क्रीम या चॉकलेट मूस जिसे आप कह सकते हो, चॉकलेट मूस की एक लेयर लगा दी है मैंने। फ्रेंड, चॉकलेट मूस या chocolate cream means vanilla whipping cream में मैंने डाला है चॉकलेट गनाश और अच्छे से उसे विप कर दिया। ये हो गया हमारा चॉकलेट मूस या चॉकलेट क्रीम। अगेन मैंने यहाँ पे गनाश अप्लाई किया है। मैं इसी तरीके से हमेशा केक बनाती हूँ और मेरे केक बहुत टेस्टी बनते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे एक लेयर मैंने फिर से गनाश की लगा दी है। अच्छे से आपको स्प्रेड कर लेना है इवनली। हमेशा स्मॉल पैलेट नाइफ का यूज कीजिए। ये जो है हाफ के जी का केक बन रहा है। उसके बाद मैंने स्टफिंग के लिए यहाँ पे रोस्टेड आलमंड लिए हैं, भुना हुआ बादाम। बादाम को अच्छे से रोस्ट कर लेना है लो फ्लेम पे। ठंडा करने के बाद उसे फाइनली चॉप्ड करके यूज करना है। उसके बाद फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे गनाश से थोड़ा थोड़ा फिर से हमने गनाश लगा दिया है ताकि जो हम लेयर, सेकेंड लेयर यहाँ पे जो रख रहे हैं वो अच्छे से स्टिक हो जाए। साइड से मैंने क्रीम से अच्छे से कवर कर दिया है, आप जैसे देख रहे हो। फ्रेंड्स, केक बनाना कोई आर्ट, एक आर्ट है, बट बहुत इजी है, ठीक है ना। सो, आप अगर प्रॉपर तरीके से देखते हो, प्रॉपर तरीके से हैंडल करते हो तो आपकी केक भी एज इट इज़ बनेंगे। फ्रेंड्स अगेन यहाँ पे मैंने गनाश की लेयर लगा दी। सेम मेथड अप्लाई करनी है, जितनी चाहे आप लेयर चढ़ा दो। यहाँ पे मैं थ्री लेयर का बना रही हूँ। मीन्स तीन लेयर में मैंने कट कर दिया है। इस तरीके से। अगेन यहाँ पे मैंने चॉकलेट मूस या चॉकलेट क्रीम जिसे कह सकते हो आप, वो अप्लाई कर देनी है। अच्छे से आपको स्प्रेड कर देना है आराम से। फ्रेंड्स प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। सो, हमेशा प्रैक्टिस करो डमी केक्स पे प्रैक्टिस करो। बहुत इजी जाएगा आप लोगों के लिए। देन अगेन मैंने गनाश की लेयर लगा दी। Same layer same method apply करना है यहाँ पे। अगेन मैं यहाँ पे रोस्टेड आलमंड स्टफ करने जा रही हूँ। सो ये देखिए फ्रेंड्स मैंने रोस्टेड आलमंड डाल दिया। थोड़ा सा मैं फिर से गनाश इसके ऊपर डाल रही हूँ ताकि जो टॉप लेयर है अच्छे से इसके ऊपर स्टिक हो जाए। फ्रेंड्स हमेशा ध्यान रखना है जो टॉप वाली लेयर होती है, टॉप वाला स्पॉन्ज की लेयर होती है वो आपको सेंटर में डाल देना है। सो प्रॉपरली आपका केक सर्कल में बनेगा। ये फाइनल लेयर थी, लास्ट लेयर। और अब हम क्रम कोट करेंगे। केक को क्रम कोट करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप beginners हो तो हमेशा क्रम कोट कीजिए केक को। इससे क्या होता है ना फ्रेंड, जब हम क्रम कोट करके केक को फ्रिज में रखते हैं तो फाइनल फिनिशिंग बहुत आसानी से हो जाती है। टॉप लेयर में आपको थोड़ा सा ज़्यादा वाटर से सोक करना है। और फाइनली यहाँ पे मैंने गनाश की एक और लेयर लगा दी है ताकि अच्छे से सेट हो जाए। अब हम इसे फ्रिज में रखेंगे एटलीस्ट आधे घंटे के लिए क्रम कोट करके, ताकि केक अच्छे से सेट हो जाए और फाइनल फिनिशिंग करते वक्त हमें कोई दिक्कत ना आए। सो अब मैंने इसे रख दिया है। 30 मिनट के बाद मैंने निकाला केक और अब फाइनल फिनिशिंग करने जा रही हूँ फ्रेंड्स। फाइनल फिनिशिंग के लिए पाइपिंग बैग में जो क्रीम ली है, पाइपिंग बैग मैंने बहुत छोटा कट किया है, स्मॉल कट लगाया है। बाहर में बहुत ज़्यादा क्रीम अप्लाई नहीं करनी है, फिलिंग में भी बहुत ज़्यादा क्रीम अप्लाई नहीं करनी है। हमेशा ध्यान रखना है वन के जी का, सॉरी हाफ़ के जी का केक बन रहा है। हाफ़ के जी के केक के लिए आपको डेढ़ सौ ग्राम क्रीम लेनी है। बहुत इनफ है इतनी क्रीम केक बनाने के लिए। इस तरीके से हमने फाइनल फिनिशिंग करनी है और हमेशा ध्यान रखना है आपको स्टील का स्क्रैपर यूज करना है और साथ में फ्लेक्सिबल स्क्रैपर यूज करना है जो प्लास्टिक फॉर्म में आते हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, ये है हमारा प्लास्टिक का स्क्रैपर, जिसे फ्लेक्सिबल स्क्रैपर कहा जाता है। इस तरीके से आपको टॉप में फिनिशिंग कर देनी है। हमेशा प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है फ्रेंड्स, आप स्मॉल केक्स पे प्रैक्टिस कर सकते हो। और यहाँ पे मैंने स्क्रैपर से फाइनल फिनिशिंग की है। और यहाँ पे मुझे डिज़ाइन चाहिए थी, डिज़ाइन में जस्ट लाइन चाहिए था, तो ये जेल कार्विंग केक्स बनाने के लिए स्क्रैपर का यूज होता है। वही स्क्रैपर मैं यूज कर रही हूँ, जिसे फ्लेक्सिबल स्क्रैपर भी कहा जाता है। और फ्रेंड्स, अगर आपके क्रीम पे बबल्स आ गए हैं तो थोड़ा सा वाटर स्प्रे करो और फाइनली फ्लेक्सिबल स्क्रैपर से आप फिनिशिंग कर सकते हो। बहुत अच्छी नीट एंड क्लीन फिनिशिंग आएगी। बोर्ड को हमेशा क्लीन करते रहना है। एक्स्ट्रा क्रीम बोर्ड पे लगी हुई रहती है, उससे क्या होता है ना फ्रेंड्स, फिनिशिंग जो अच्छी आई है वो भी खराब हो जाएगी। इसीलिए यहाँ पे हमेशा बोर्ड को क्लीन करना जरूरी है। टॉप में से मैंने कर दिया। अब मैं इसे फिर से फ्रिज में रख रही हूँ। फ्रिज में मैंने फिर से आधा घंटा रखा था। आधे घंटे बाद अब हम यहाँ पे ग्लेजिंग करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने जो चॉकलेट गनाश हमने बनाया था उसे मैंने हल्का सा वार्म किया है और उसमें मैंने न्यूट्रल जेल डाला है। यहाँ पे मुझे ड्रिपिंग कंसिस्टेंसी का गनाश चाहिए था, इसलिए मैंने उसमें न्यूट्रल जेल ऐड किया और इस तरीके से पाइपिंग बैग में डाल के ड्रिपिंग कर रही हूँ। इट्स आर्टिफिशियल ड्रिपिंग जिसे कहा जाता है। एक नेचुरल ड्रिपिंग होता है, एक artificial. So this is artificial dripping. So इस तरीके से आप अपने हिसाब से छोटी बड़ी ड्रिपिंग कर सकते हो। आराम से करिएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी ब्यूटीफुल लाइंस आई है इसमें। और टॉप में ये सारा जो हमने गनाश बनाया है ये मैं डाल दूंगी, ग्लेजिंग जिसे कहते हैं। बहुत बढ़िया ब्यूटीफुल शाइन आती है न्यूट्रल जेल के साथ। न्यूट्रल जेल डालिएगा, सॉफ्ट भी रहेगा केक और साथ में शाइन भी रहेगी। सो इस तरीके से हमने ग्लेजिंग डाल दिया है और पैलेट नाइफ की सहायता से इसे अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। आप यहाँ पे फ्लेक्सिबल स्क्रैपर का भी यूज कर सकते हो और जो चाहे इसमें जैसे आपको लाइंस चाहिए लाइंस बना सकते हो। मैंने यहाँ पे पैलेट नाइफ की सहायता से ही डिजाइन बनाया है। बहुत सिंपल सा केक बना रही हूँ फ्रेंड्स।
ये देखिए, इस तरीके से मैंने लाइन बना दी और फाइनल डेकोरेशन अभी बाकी है। फ्रेंड्स, अगर आप, आपने अभी तक Priya's magical kitchen Facebook page, Instagram and YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको डेली अपडेट्स मिलते रहें। Finally roasted almond chocolate cake है, इसीलिए टॉपिंग मैं यहाँ पे रोस्टेड आलमंड के साथ कर रही हूँ, जो दिखने में भी खूबसूरत दिखेगा और पता भी चलेगा कस्टमर को। वैसे कोई कस्टमर की डिमांड नहीं थी, हमें ही बनाना था केक, सो यहाँ पे सोचा मैंने रोस्टेड आलमंड लगाया जाए टॉपिंग में। और फाइनली यहाँ पे मेरे पास नोजल थी, स्टार नोजल, जिससे मैंने यहाँ पे गनाश की डिजाइन निकाल ली है। और यहाँ पे मेटाग्लो का गोल्ड डस्ट मैं यूज कर रही हूँ। इस तरीके से गोल्ड डस्ट मैंने यूज किया है। स्टार डिजाइन है या मोदक डिजाइन भी इसे कह सकते हो। सो इस तरीके से मैंने ये कर दिया। होप सो आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो, आप लोगों को हेल्प हो रही है मेरे वीडियो से। सो कमेंट में ज़रूर बताइए फ्रेंड्स। और भी काफ़ी सारी वीडियोस हम लेके आया करेंगे आप लोगों के लिए, ताकि आपको बेकिंग में, केक बनाने में हेल्प हो। फाइनली मेरे पास हार्ट हार्ट शेप में स्प्रिंकल थे, सो यहाँ पे व्हाइट एंड रेड में मैंने लगा दिया है। और टॉप में एक बर्थडे, हैप्पी बर्थडे का टॉपर मैं लगाने वाली हूँ। केक कैसे लग रहा है कमेंट में ज़रूर बताइए।